लालू प्रसाद यादव के जमानत को रद्द कराने सुप्रीम कोर्ट पहुंची cbi को सुप्रीम कोर्ट ने बहुत बड़ा झटका दे दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ शब्दों में ये बात क्लियर कर दी है कि लालू प्रसाद यादव की जमानत को रद्द करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। और इसके साथ ही साथ साफ साफ शब्दों में सुप्रीम कोर्ट ने ये बात भी क्लियर कर दिया कि लालू प्रसाद यादव को दोबारा जेल भेजना भी काफ़ी मुश्किल है। आखिर पूरा मामला क्या है, पूरा मामला इस तीन से पाँच मिनट की रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सहृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। उससे पहले आपको बताते चले कि आज लालू प्रसाद यादव, उनका पूरा परिवार और उनके सारे समर्थकों में काफ़ी खुशी देखी जा रही है। और ये खुशी जो देखी जा रही है, सुप्रीम कोर्ट का एक निर्णय आया है, उसी को लेकर लालू प्रसाद यादव एवं उनके तमाम समर्थक काफ़ी खुश हैं। आपको बताते चले कि लालू प्रसाद यादव की जमानत को रद्द कराने के लिए cbi सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी, लेकिन उसे सफलता हाथ नहीं लगी। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने क्या-क्या हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर क्या-क्या कहा, सुप्रीम कोर्ट से ही जो जानकारी निकल के सामने आ रही है वो हम आपको बताने आए हैं। दरअसल बताया जा रहा कि सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ संकेत दिए हैं कि चारा घोटाले में के एक मामले में झारखंड हाई कोर्ट द्वारा RJD प्रमुख लालू प्रसाद यादव को दी गई जमानत को रद्द करना काफ़ी मुश्किल होगा। कोर्ट ने यह भी कहा कि ये लालू प्रसाद यादव पिछले चार साल से जेल से बाहर हैं। जब अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल एसबी राजू ने कहा कि हाई कोर्ट से राहत देने में गलती हुई है, इस मामले में कानून का एक छोटा सा सवाल है। इस मामले में जस्टिस ए एस बोपन्ना और जस्टिस एम एस सुंदरेश की पीठ ने कहा कि जमानत दो हज़ार उन्नीस में दी गई थी। पीठ ने यह भी कहा कि अगर हम आपके पक्ष की बात करते हैं तो भी उन्हें वापस जेल भेजना काफ़ी मुश्किल होगा। और कोर्ट ने कहा कि दरअसल हाई कोर्ट ने यह मानने में गलती की थी कि चारा घोटाले के विभिन्न मामलों में लालू प्रसाद यादव को दी गई सजा एक साथ चलनी थी, न कि एक के बाद एक। एएसजी ने कहा कि लालू को जमानत इस धारणा पर दी गई कि उनको मिली सजा एक साथ चलेगी, एक के बाद दूसरी नहीं चलेगी। लालू की ओर से पेश हुए वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल की पीठ ने कहा कि मामले की अपील में cbi की तरफ से चौदह पंद्रह महीने की देरी से ये याचिका दायर की गई है। उन्होंने पीठ से ये भी अनुरोध किया कि भविष्य में किसी अन्य मामले में के निर्णय के लिए कानून के सवाल को खुला रखते हुए इसका निपटारा किया जाना चाहिए। वहीं आपको बताते चले कि cbi पर निशाना साधते हुए लालू प्रसाद यादव के वकील कपिल सिब्बल ने कहा कि एजेंसी का मुख्य इरादा अपने मुवक्किल को 2024 के चुनाव तक जेल में रखना है। यानी कि कपिल सिब्बल cbi पर यह आरोप लगा रहे हैं कि cbi उन्हें 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर जेल भेजना चाहती है। संक्षिप्त सुनवाई के बाद पीठ ने इस मामले को जनवरी 2024 तक के लिए स्थगित कर दिया। जांच एजेंसी ने हाई कोर्ट के 12 जुलाई 2019 के पारित आदेश को चुनौती देते हुए कहा कि उसने निचली अदालत द्वारा सुनाई गई सजा को गलत तरीके से निलंबित किया और RJD प्रमुख को चारा घोटाले के एक मामले में जमानत पर रिहा कर दिया था। दरअसल आपको बताते चले कि लालू के वकीलों ने कहा कि दरअसल इस मामले में दी गई सजा साथ साथ चलती है, इसे हाईकोर्ट ने भी मान लिया था। अगस्त में लालू के वकील कपिल सिब्बल ने दलील दी थी कि उनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है और cbi उन्हें फिर से जेल भेजना चाहती है, उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, इसीलिए cbi की जमानत रद्द करने की याचिका को नामंजूर कर दिया जाए। तब cbi ने कहा था कि दरअसल लालू प्रसाद यादव बैडमिंटन खेल रहे हैं, लालू प्रसाद यादव घूम रहे हैं, लालू प्रसाद यादव सभा कर रहे हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने cbi की किसी दलील को मानने से इनकार कर दिया था। वहीं आपको बताते चले कि हाई कोर्ट, रांची हाई कोर्ट ने देवघर कोषागार के नवासी लाख सत्ताईस हजार रुपये की धोखाधड़ी से निकासी मामले में लालू प्रसाद यादव को इस आधार पर जमानत दी थी कि उन्होंने अपनी साढ़े तीन साल के जेल की सजा का आधा समय पूरा कर लिया था। सुप्रीम कोर्ट cbi की अपील पर सुनवाई करने के लिए सहमत हो गया और फरवरी 2000 में लालू प्रसाद यादव को नोटिस भी जारी किया गया था। लेकिन आपको बताते चले कि अब जबकि सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ शब्दों में कह दिया है कि लालू प्रसाद यादव को जेल भेजना काफ़ी मुश्किल है। वहीं आपको बताते चले कि लालू प्रसाद यादव की तरफ से कपिल सिब्बल ने कहा कि दरअसल लोकसभा चुनाव को लेकर केंद्र सरकार को डर सता रहा है कि लालू प्रसाद यादव अगर बाहर रहते हैं तो भाजपा का जमानत Bihar में जब्त हो सकता है, भाजपा को काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है और इसी को लेकर भाजपा केंद्रीय एजेंसियों जैसे कि cbi और ईडी का दुरुपयोग कर रही है और cbi और ईडी के सहारे इनको जेल भेजना चाहती है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जमानत रद्द करने की याचिका को एक तरीके से नामंजूर कर दिया। cbi की दलील को सुनकर साफ-साफ शब्दों में कह दिया कि लालू प्रसाद यादव को जेल नहीं भेजा जा सकता। इन सारे मुद्दों पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, आप अपनी प्रतिक्रिया देना मत भूलिएगा। वहीं आपको बताते चले कि इसी सुप्रीम कोर्ट ने मनीष कश्यप की सुनवाई करने से इनकार कर दिया था।
मामले को तमिलनाडु रेफर कर दिया गया था। कहा गया था कि आप हाई कोर्ट जाइए, लेकिन बड़े बड़े लोगों के लिए कोर्ट जो है वो चौबीसों घंटे न्याय देने के लिए तैयार रहता है। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पर, सुप्रीम कोर्ट ने lalu prasad yadav पर जो निर्णय दिया है उस पर आप अपनी प्रतिक्रिया देना मत भूलिएगा। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.